हेलो दोस्तों, मेरा नाम है आयुष रैना और मैं आपको बताऊंगा कि directive principles of state policy आपने कैसे याद रखनी है। एक स्टोरी सुन के आप इसे याद रख सकते हैं। कहानी में मेरे साथ चलिए और मैं आपको कहानी के थ्रू याद कराने की कोशिश करता हूं। इमेजिन करिए ये एक विलेज है, एक गांव है। इमेजिन कर लिया। अब आपने एक ऐसा गांव इमेजिन करना है जो हर चीज में अव्वल दर्जे का है, best village in the world imagine करना है। तो सबसे पहली चीज जो इस विलेज के अंदर होनी चाहिए वो होनी चाहिए पंचायत। तो हम 40 से स्टार्ट कर रहे हैं, 38, 39 के बारे में बाद में बात करते हैं। 40 से स्टार्ट कर रहे हैं और ये नंबर आपने एसोसिएटेड याद रखना है। तो सबसे पहले पंचायत होनी चाहिए उस गांव के अंदर, विलेज पंचायत होनी चाहिए। उस गांव के अंदर education, livelihood, unemployment allowance, old age और सिकनेस अलाउंस हर इंडिविजुअल को मिलता है सरकार की तरफ से। उस विलेज के अंदर जो भी काम होता है उसमें just and humane conditions of work है और महिलाओं को मैटरनिटी रिलीफ भी प्रोवाइड होता है। उस विलेज के अंदर लिविंग वेजेस प्रोवाइड की जाती है, जो भी लोग वहां काम कर रहे हैं उनको ऐसी वेजेस प्रोवाइड की जाती है जिससे वो अपने खाने, रहने, health care, clothing, transportation, savings और एजुकेशन का खर्चा उठा सके। उनसे उन्हें कॉटेज इंडस्ट्री बनाने के लिए भी प्रमोशन किया जा रहा है और इस सब से क्या हो रहा है, इस सब से उनका लिविंग स्टैंडर्ड बढ़ रहा है। इस विलेज के अंदर लोगों को इंडस्ट्रीज की पार्टिसिपेशन में भी आने की इजाजत है, तो 43A के अंदर उनको पार्टिसिपेशन में आने की इजाजत है और 43B के द्वारा उनको कोऑपरेटिव्स बनाने की भी इजाजत है। जो भी यहां काम करने वाले लोग हैं वो सभी धर्मों को बिलोंग करते हैं, तो इसलिए 44 में उनको यूनिफॉर्म सिविल कोड के अंदर लाए जाने की बात होती है। 45 में उन्हें एक अर्ली चाइल्डहुड केयर प्रोवाइड करने की बात होती है। क्यों होती है? इंडस्ट्री में काम करने वाले लोग हैं, दिन रात काम कर रहे हैं, तो उनके बच्चे जो 0 से 6 साल के हैं, 0 टू 6 इयर्स हैं, उनको अर्ली चाइल्डहुड केयर प्रोवाइड होना चाहिए, तो वो भी प्रोवाइड होगा। अब यहां जितने भी लोग काम कर रहे हैं उसमें शेड्यूल कास्ट, शेड्यूल ट्राइब्स भी हैं और उनके लिए स्पेशल प्रावधान किए गए हैं बाय द विलेज अथॉरिटीज। साथ ही साथ उस विलेज में मेडिकल फैसिलिटीज भी अवेलेबल है, यानी हेल्थ, न्यूट्रिशन का भी ध्यान रखा जाता है। मॉडल विलेज है ना, model village, best village in the world है। वहां पे इन हेल्थ और न्यूट्रिशन को ध्यान में रखते हुए गांधी जी के नक्शे कदम पे अल्कोहल पे बैन लगा हुआ है, ड्रग्स के ऊपर भी बैन लगा हुआ है। आगे जाके एग्रीकल्चर के अंदर हमने देख लिया कि इंडस्ट्री में किस तरीके से वो प्रॉस्पर कर रहा है, तो सबसे पहले उस विलेज के अंदर इंडस्ट्री को प्रॉस्पर करवाया गया और उसके बाद एग्रीकल्चर के अंदर हमने मॉडर्न लाइंस पे एग्रीकल्चर करवाया, हमने मॉडर्न लाइंस पे एनिमल हस्बेंड्री करवाई। और क्योंकि हम एनिमल हस्बेंड्री को प्रमोट कर रहे थे, काउ स्लॉटर को हम बैन कर रहे थे, क्योंकि काउ को हम एज अ रिसोर्स देख रहे हैं और रिलीजियस वैल्यू भी ऑफकोर्स उसके साथ अटैच्ड है। इसी को एक्सटेंड करते हुए सारे एनिमल्स जो भी उस विलेज के आसपास रहते थे, बहुत सारे हाथी रहते थे उस विलेज के आसपास, और क्योंकि हाथी एक तरीके से एंडेंजर्ड हैं तो उन्हें बचाने के लिए भी हमने वहां पे कदम उठाए हैं।
बात करते हैं उस विलेज की आसपास के मॉन्यूमेंट्स की। विलेज ताजमहल के पास है, आइडियल विलेज है ना, आइडियल विलेज, तो साथ में एक मॉन्यूमेंट भी है ताजमहल। तो उस ताजमहल को बचाने के लिए भी प्रावधान वहां पे, प्रोविजंस वहां पे करने पड़ेंगे एंशिएंट मॉन्यूमेंट्स को प्रोटेक्ट करने के लिए। अब कौन सा मॉन्यूमेंट एंशिएंट है कौन सा नहीं है, इसको डिसाइड करने के लिए अथॉरिटीज बनाई गई हैं। लेकिन यह ध्यान रखना है कि जो जुडिशियल अथॉरिटी है और एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी है उनको सेपरेट रखा गया है। जुडिशियल अथॉरिटी और एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी को सेपरेट रखा गया है। और जब इस तरीके का विलेज बन जाएगा तो हम विश्व भर में प्रसिद्धि पा लेंगे, वर्ल्ड वाइड हमारे सारी की सारी चीजें फेमस हो जाएंगी और हम वर्ल्ड पीस इंटरनेशनल कम्युनिटी के अंदर फैलाने की बात कर सकते हैं, इंटरनेशनल कोऑपरेशन कराने की बात कर सकते हैं। तो इस मॉडल विलेज का आइडिया अगर आपको याद रहता है, starting from incorporating this village, तो आपको 40 से लेके 51 नंबर के डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स याद हो जाएंगे दोस्तों। रिवाइज कर लें एक बार, रिवाइज कर लेते हैं। आयरलैंड के कॉन्स्टिट्यूशन से जो हमने directive principles of state policy लिए हैं वो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के पार्ट 4 में आते हैं और पार्ट 4 से आर्टिकल 36 टू 51 आते हैं। मैं 36 टू 50 जानबूझ के नहीं करा रहा, क्यों? क्योंकि कुछ आपने भी तो करना है। 38 से डायरेक्टिव प्रिंसिपल स्टार्ट होते हैं, लेकिन 36, 37, 38, 39 ये आपने करने हैं। 40 से स्टार्ट करते हैं। विलेज पंचायत ऑर्गेनाइज करना, ये हमने पढ़ लिया कि विलेज में सबसे पहले ये होगा। दूसरा, right to education, right to work and public assistance in cases of unemployment, old age, ये करना है। Just and human living conditions उन लोगों को प्रोवाइड करनी है। तो इमेजेस के थ्रू आपने याद रखना है, इमेजेस के थ्रू आपकी मेमोरी ज्यादा शार्प होती है, आपको चीजें ज्यादा अच्छे से रिमेंबर होती है। इसीलिए आप इसकी जो पीपीटी होगी या जो इसकी PDF होगी वो भी आपको मैं डिस्क्रिप्शन में अटैच करवा दूंगा। लिविंग वेज वर्कर्स के लिए मैंने बताया, वर्कर्स काम कर रहे हैं तो उनको लिविंग वेजेस चाहिए और उनको डिसेंट स्टैंडर्ड ऑफ लाइफ भी चाहिए। साथ ही साथ कॉटेज इंडस्ट्रीज भी बनानी है, तो ये मैंने 43 के अंदर बता दिया। तो नंबर और इमेज को एसोसिएट करके चलिएगा। 43 और 43 बी याद है? 43 ए में इंडस्ट्रीज के अंदर यानी कि ट्रेड यूनियंस बना के आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं और 43 बी के अंदर आप कोऑपरेटिव सोसाइटीज बना सकते हैं। 44 यानी कि हर धर्म के लोग काम कर रहे होंगे तो उनके लिए यूनिफॉर्म सिविल कोड बनाएगा। 45 यानी कि 0 टू 6 इयर्स के लिए अर्ली चाइल्डहुड केयर और एजुकेशन आप प्रोवाइड कराएंगे, वो वाली फोटो जिसमें वो सर्कल में बच्चे घूम रहे थे। 46 S C S Ts, scheduled caste, scheduled tribes and weaker sections of society के लिए स्पेशल प्रोविजंस प्रोविजंस प्रावधान आपने रखने होंगे। 47 में हम health, nutrition, standard of living पे आ गए थे और हमने ड्रग्स को बैन करवा दिया था और इंटॉक्सिकेटिंग ड्रिंक्स को भी बैन करवा दिया था। एग्रीकल्चर और एनिमल हस्बेंड्री इनकी ऑर्गेनाइजेशन को हमने मॉडर्न कराया था, काउ स्लॉटर को हमने बैन कराया था और एक्स्ट्रा एक्सटेंड करते हुए विलेज की बाउंड्री के बाहर जो जंगल लगता है वहां पे हमने एलिफेंट्स को प्रोटेक्ट करने के लिए improvement of environment, safeguarding of forest and wild life वाला डायरेक्टिव प्रिंसिपल याद किया था।
49 में हमने मॉन्यूमेंट्स को भी बचाया था, क्योंकि हमारा विलेज जो था, हमारा जो गांव था, ताजमहल के पास था, तो हमने उसे भी बचा लिया। और 50 से हमने जुडिशरी को एग्जीक्यूटिव से सेपरेट कर दिया, क्योंकि ये डिसाइड कौन करेगा कि कौन सा मॉन्यूमेंट इंपॉर्टेंट है कौन सा नहीं, इसके लिए अथॉरिटी चाहिए, और उसमें judicial authority should be separate from executive authority. And finally जब हम सब अचीव कर लेंगे, जब हम ये सब अचीव कर लेंगे दोस्तों, तो हमारे पास एक ऐसा विलेज तैयार हो जाएगा जिसे हम इंटरनेशनली प्रमोट कर सकते हैं और पीस, इंटरनेशनल सिक्योरिटी के मामले में हम कदम उठा सकते हैं। So all these directive principles as you must have studied in your polity, आपको याद करना ही चैलेंज था, अदरवाइज आप इसके बारे में तो जानते हैं ना कि ये एनफोर्सेबल नहीं होते कोर्ट ऑफ लॉ में, ठीक है। तो आप सरकार से एनफोर्स नहीं करवा सकते कि डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स लगाने ही लगाने हैं, that you have to implement them. ये याद करना प्रीलिम्स के पर्सपेक्टिव से शायद इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, मैं नहीं मानता, क्योंकि यूपीएससी अब ऐसे सवाल पूछना बंद कर दिया है उसने जिसमें वो आर्टिकल नंबर पूछ रहा हो, ठीक है, पूछ लेता है एक आधा, but not very specifically you can expect और यू शुड प्रिपेयर. पर मेंस के लिए बड़ा इंपॉर्टेंट है दोस्तों, तो मेंस के लिए भी इसको इंपॉर्टेंट तरीके से समझना है। प्रीलिम्स में भी एक क्वेश्चन तो आने के चांसेस है, क्या पता डायरेक्टिव प्रिंसिपल से पूछ लिया जाए, इसलिए इन इमेजेस को अपने दिमाग में फिट बैठा लीजिए विद द नंबर, नंबर और इमेज, ये वाला जो फॉर्मूला है ये चीजों को याद करने में आपकी मदद करता है। तो मैंने ये छोटी सी मदद आपकी करने की कोशिश की है, आपने मेरी ये मदद करनी है कि आपने 36 से लेके 40 तक खुद याद करने, क्योंकि खुद से अगर आपको होमवर्क नहीं दूंगा, काम नहीं दूंगा, तो आप खुद से भी कैसे काम करेंगे। इसी के साथ मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि हमारा जनरल स्टडीज का Mentorship Course जो है वो लाइव हो चुका है। आप इस कोर्स को अवेल कर सकते हैं विद इंस्टॉलमेंट्स इस प्राइसेस पे, और मिशन 1105 लगाएंगे, 1105 नंबर ऑफ सीट्स फॉर 2023 अगर आप लगाते हैं तो आपको 10% का डिस्काउंट मिलेगा। तो आपको कंटेंट के मामले में 500 से भी ज्यादा घंटे का जीएस का कंटेंट मिलने वाला है, एसे का अलग से आपको इसमें कोर्स मिलने वाला है। तो सभी general studies 1 2 3 4 and essay will be covered, mains answer writing will be covered and you will be given personal mentorship, जिसमें दो तरीके की मेंटोरशिप होगी, एकेडमिक और स्ट्रेटेजिक। तो दोस्तों इस कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं आप। और साथ ही साथ अगर आप करंट अफेयर्स में प्रॉब्लम पा रहे हैं, आपको नहीं पता चल रहा कि हम कहां से पढ़े, कितना पढ़े, कैसे पढ़े, सारी टेंशन आप पे छोड़ दो ना, हम आपको directly daily 6 days a week एक एक सब्जेक्ट के करंट अफेयर्स दे दिया करेंगे, आप वो पढ़ लिया करें। और ये क्यूरेटेड होंगे अलग अलग सोर्सेज से, पीआईबी से क्यूरेटेड होंगे, down to earth magazine, Yojana magazine से क्यूरेटेड होंगे, the Hindu newspaper, Business Standard newspaper, Indian Express newspaper से ये सब क्यूरेटेड रहते हैं। तो आपको टेंशन लेने की कोई जरूरत नहीं है, आप एक वन स्टॉप सोल्यूशन पे हमारी आईडीज और हमारे नंबर्स पे हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। अगर ये ट्रिक आपको पसंद आई और आप चाहते हो कि और भी इस तरीके की वीडियोस आप देखें तो ज़रूर हमारे कमेंट्स में हमें बताइए। Thank you and have a very nice day.